करी कि जाई हुआ है कि हेलो ऑल याज व Towerण वेलकंषर लिकोगनिशन आ येस प्लिम्स लॉड़ण सी comprendre हम लोग देख रहे तें और लास लास में हम लोगने हीस्टरी में सब्से पहले हम लोग civilization के बारे में जिसको कियम हड़पन civilization या फिर हिंदी में सिंदू घाटी सबहता भी बोलते हैं तो फटा-फटी start करते हैं कुछ नहीं करना है आपको किवल कहानी के format में सुनना है एक movie चलने वाली है और उस movie में आपको पूरी तिहास भी याद हो जाएगी इस movie के बाद मतलब ये इस video lecture discussion के बाद questions में मैं आप लोगों को दे दूँगा एक series के format में आप अपनों question को करके देख करके समझ जाईएगा कि आपका कितना अच्छा त्यारी हो गया है चले फिर फटा पर श्टार्ट करते हैं let us start, let us compete and let us track but before that these are our contact details and these are some of the available courses on YouTube these are Plum's Special, Mains Special and Test Series based on subscription इनस्वाली Civilization के बारे में अगर बात किया जाए तो इसमें बहुत सारी चीजे होंगी जो मैं मतलब लिखी होई होंगी यहाँ पर slides पे और कुछ मैं आपको additional भी बताते रहूंगा medium, Hindi और English दोनों ही है दोनों ही मैं बोलता रहूंगा और Hindi medium के लिए जैसा मैंने आप लोगों को बोला है telegram channel join कर लिजेगा वहाँ पर आपको Hindi medium के notes भी available हो जाएंगे थोड़ा मोड़ा late होता है बढ़ ठीक है आप लोग मुझे एक message कर दिया करिए telegram कर दिया करिए और मैं फिर उसको photo खीच करके दे दूँगा आपको चलिक है इंडस्वाली civilization के बारे में अगर श्टार्ट किया गया है तो इंडस्वाली civilization actually में four greatest civilization of the world के अंतरगत आती है question यह उड़ता है four greatest civilization कौन कौन सी थी तो यह वो four greatest civilization थी एक थी हुआंगो रिवर के पास में जो चाइना की civilization थी यही चाइना की civilization आगे जा करके zinc dynasty में परिवर्तित हो जाती है zinc dynasty बनाती है zinc dynasty के बारे में हम लोग और अच्छे से international relations के topic में discuss करेंगे बात करेंगे इसमें किस तरीके से चाइना में कैसे यहां पर development हुआ है दूसरी जो civilization थी वो Mesopotamia की सब्विता थी जिसको कि हम लोग सुमेरिया की सब्विता भी बोलते हैं हिंदी में से सुमेरियन सब्विता या सुमेरिया की सब्विता भी कहा जाता है यह टिग्रिस यूफरेटस रिवर के पास में थी जिसको कि हिंदी में दजला फरात नदी बोलते हैं दजला फरात नदी क्लियर हो गया क्या चीज़ है एक तीसरी civilization थी जो नाइल निवर के पास में थी और इसको Egyptian culture बोलते हैं यह जो Mesopotamia का culture था यह actually spread काफी ज़्यादा था और इस sector में मतलब इस time period पे बात करा जाया अगर तो कीवल और कीवल सुमेरिया की जो सब्यता थी यानि Mesopotamian civilization और जो हड़पन civilization थी यह काफी ज़्यादा developed format में आप बोल सकते हैं बाकी दोनों के comparison में इनफेक्ट आप लोगों ने movie देखियोगी The Mummy The Mummy जो civilization दिखाए गई है वो Mesopotamian civilization, Sumerian civilization ही दिखाया गया है जो actual में extend हो करके Egyptian culture तक पहुँच गए थी और इसी के format में यहाँ पर बहुत सारे pyramids वगरे बनाए गये थे तो Mummy picture भी आप जा करके देख सकते हैं In fact, हरपन civilization के लिए भी एक movie, Bollywood movie लिकली वी थी जिसको Mohan जोदारो movie शायद निकली वी थी जिसको कि आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर भी आप जा करके मतलब history को समझ सकते हैं सारी movie में आप लोगों को बताता रहूंगा history को समझने के लिए या फिर मैं साथ ही साथ आप लोगों को थोड़ी से movie का दर्शन इसी में करा दूँगा चलिए फिर तो यह थी basically वो four important civilizations जो उस समय की थी it flourished along the flood plain of Indos and Ghagra जाकरा now the next question comes here की सारी की सारी क्यों river valley के ही पास में civilizations क्यों पन पी देखिए river के पास में हमें flood plain मिलता है और इस flood plain के साथ साथ agriculture important activity हो जाती है और हम लोगोंने last class में देखा हुआ था कि जितने भी new lithic culture थी वो new lithic culture actual में permanent settlement केवल और केवल इसलिए बन पाया क्योंकि वो agriculture करना शुरू कर दी थी क्रिशी करना शुरू कर दी थी और क्रिशी के कारण से agriculture के कारण से ही वो permanent settle हो पाया otherwise वो nomads थे nomadic ordering घुमकड प्रजाती के रहते थे और इस तरीके से वो घुमते रहते थे ultimately agriculture ही था जो इन लोगों को एक ज़़ा पर बांध करके रखा है और ये हुआ क्यों? क्योंकि river थी और river में आप लोगों को पता ही है जोग्राफी में आप लोगों ने पढ़ी लिया है कि यहाँ पर अलग-अलग तरीके की soil लेकर के आता है और soil के कारण से alluvial soils आती है और यह alluvial soils ultimately agriculture को जन्म दे रही होती है और इसी के बाद हम लोगों ने आगे देखा था कि कैलकुलिथिक एज आ जाती है और यही कैलकुलिथिक एज में हरपन civilization है हमारा clear हो गया क्या चीज़ है ये भी आपको idea लग गया क्यों सारी rivers की पास में अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर देखिए Nile River है फिर उसके बाद से Tigris के उफ्रेटस River है यहाँ पर Indus सरस्पती River है और यहाँ पर Huanghu River है तो सारी की सारी river की नियर अबाउट में civilizations पनपी है इसके आगे देखते हैं तो Indus Valley civilization जो थी वो spread कर रखी थी हमारे South Eastia के Western पार्ट में और यह इंडिया पाकिस्तान अफगारिस्तान तक के इलाके में फ्लारिश करके रखी हुई थी इसकी जो age है 2500 BC जैसे दिया हुआ है हाला कि इस age को ले करके कई सारे लोगों का बहुत सारा मत है कौन-कौन से मत है कौन-कौन से इसमें विचार है कौन-कौन से लोगोंने क्या-क्या कहा है again it is very important अब देखे यहाँ पर हम लोग देखेंगे C4 carbon-4 dating के माध्यम से carbon-4 dating की जाती है ताकि हम लोग age decide कर सके carbon-4 dating के हिसाब से हमें पता चलता है कि जो हरपन civilization है ये हरपन civilization actual में तीन पार्ट में developed थी एक थी जिसको हम लोग बोल सकते हैं कि this was early हरपन या early हरपन civilization ये early हरपन civilization 3500 BC से ले करके 2600 BC तक फैली होई थी दूसरी mature civilization होती है mature हरपन होती है और ये जो mature civilization होती है वो 2600 BC से ले करके 1900 BC तक ये बनी होई थी और उसके बास से आ जाती है developed या फिर इसी को बोल सकते हैं हम लोग लेटर हरपन्स ये जो लेटर हरपन्स थे ये 1900 BC से ले करके 1300 BC तक ये डवलप होती है किसने बताया carbon 4 dating ने ये बताया हुआ है clear हो गया क्या चीज़ है अब देखिए इसके अलावा हमारे बहुत सारे historians भी हैं जिन्होंने अलग-अलग समय अलग-अलग time period बताया हुआ है इस civilization का जैसे कि इसमें एक है मार्टिनर वीलर तो हमारे जो वीलर सहावें ये लगातार आपके history में बने रहेंगे इसलिए इनका नाम याद रखिएगा तो जो वीलर सहावें इनका कहना है हटाओ भाई सब कुछ और एकदम नॉर्मल तरीके से इसको पढ़ लिया जाएगा कि 2500-2500 BC से लेकर 1500 BC तक हम लोग Indus Valley Civilization को मानेंगे और यही हम लोग मानते भी हैं लेकिन इसके अलावा भी कुछ और भी historian से जो बोलते हैं जैसे की हमारे एक दूसरे Indian है जिनका नाम है डीपी अगरवाल ये जो डीपी अगरवाल सहावें ये बोलते हैं कि नहीं नहीं 2350 BC से लेकर के 1350 1750 BC तक ये फैला हुआ था इसके बाद से जो civilization आती है वो वैदिक कल्चर आयाता है आरियों का आकरमन हो जाता है इस कारवा चीजे हो जाती है इसके अलावा हमारे एक और सहाव है जिनका नाम है मैके मैके बोलते हैं कि देखें ये 2800 BC से लेकर के केवल और केवल 2500 BC तक ये फैली हुई थी बाकि उसके बाद आरियों का इन्वेजन हो गया था और ये सब्यता ये जो इंडस्वेली civilization है वो खतम हो गई थी इसके बाद आती है दूसरी मार्शल, मार्शल सहाब का कहना है कि सब कुछ बकवास है ये एक्चुल में फैला हुआ था 3250 BC से लेकर के 1750 BC तक तो ये बिसिकली अलग-अलग historian का अलग-अलग कहना है लेकिन इसमें से सबसे ज़्यादा most accepted हमारे वीलर सहाब का है वीलर का नाम भी बहुत बार सुने इसलिए और इनका याद रखना भी असान है तो सीजी सी बात है इसको ही हम लोग मान के चलेंगे इस इस अब मोस्ट accepted chronology या मोस्ट एक्सेक्ट एक्सेक्ट एक्सेक्टड टाइम पिरिएट फॉर दा इंडस वैली civilization क्लियर हो गया क्या चीज़ है यहाँ पर एक और चीज़ यहाँ पर question आती है यह आप लोग note कर लीजेगा यहाँ पर एक और चीज़ आती है कि कौन-कौन से tribes थे हमारे इस इंडस वैली civilization के दोरान में civilization में in fact tribe में हलकि आप लोग mains में यह पढ़ते हैं, mains का topic है यहाँ पर बहुत सारे tribes होते हैं, जैसे कुछ-कुछ का नाम में बता देता हूँ, like proto-australoid एक tribe होती है, proto-australoid इसी तरीके से एक और tribe होती है जिसको बोलते है, negrito बोलते है इसी तरीके से होती है, जिसको mongoloids बोलते है, इसी तरीके से हम लोग बोलते है, mediterranean ट्राइब होती है, फिर होती है, अल्पाइन ट्राइब होती है, तो इस तरीकी की बहुत सारी ट्राइब होती है, हमारे पास, यहाँ पर जो ट्राइब है, वो विसिकली फूर टाइब की ट्राइब यहाँ पर पाई गई है, पाई क्या गई है, अनुमानित है, एक्सपेक्ट यह जो Mediterranean है यह actual में Western महरास्ट के पास में फैले हुए है और ऐसा माना जाता है कि यह again Mediterranean Sea जो है वहां से आये हुए है तीसरा जो है वो Mangoloid पाया गया है Mangoloid छोटी-छोटी आखे होती है इस तरीके के tribe की और यह basically तिबतन region में पाये जाते हैं जितना जमो-कश्मीर वाले region में हैं वो Mangoloid region के पाये जाते हैं और लास्टी होती है Alpine tribe और यह Alpine tribe basically पाये गई है गंगा मैदान में या फिर गंगा प्लेंस में हम बोल सकते हैं तो यह वो four important tribes है जो Indus Valley Civilization के साथ में associated है क्लियर हो गया क्या चीज़ है आगे बढ़ते हैं आगे अगर देखेंगे Indus Valley Civilization के बारे में थोड़ी जी और हम लोग detailed चर्चा कर लेते हैं तो Indus Valley Civilization का जो establishment है जैसा कि हम लोग ने देखा कि 3250 बोला गया है हमारे Marshall साहब के द्वारा और वही आगे भी continue हम लोग कर रहे हैं हलाकि most accepted 2500 BC से ले करके 1700 BC के अंतरगत में हम लोगों ने बोला हुआ है तो इस तरीके से जो तीन फेज है अरली Indus Valley, मैचूर Indus Valley और लास्टली लेटर Indus Valley यह आपको clear हो गया आगे देखते हैं इस हलपा की खोच किस ने की थी क्या हुआ थी हम लोग अभी थोड़े जिर में डिसकस करेंगी फिलाल अभी कहानी सुनते आईए तो देखी यहां पर कुछ important sites भी होंगी उसके बारे में हम लोग चर्चा करेंगे तो हम लोग यह कह सकते हैं कि the first excavated site after this हलपा कौन सी है मेहरगड़ है जो की पाकिस्तान में है इस मेहरगड़ का हम लोगों ने एक और बार नाम लिया था जब हम लोग इससे पहले की discussion कर रहते हैं और वहां पर हम लोगों ने Paleolithic age में बात किया हुआ था कि वहां पर भी मेहरगड़ था वहां पर भी राना घुंड़ाई और मुगल घुंड़ाई बाला कोट, डावर कोट याद आ रहा है कि नहीं आ रहा है यह सारी चीज़े हम लोगों ने पहले वाले discussion में भी कर रखा है इस मैप में इसको मैं clear करता हूँ तक और च्छस दिखेगा यहां पर actual में क्या हुआ था कि यह जो इलाका था यह पूरा का पूरा black soil का इलाका था यह black soil का इलाका था क्योंकि जब यह गुजर रहा था आपको पता है यह जोगरफी में कि इंडिया जो होता है वो अफरीका प्लेट से तूट करके इंडर से गुजरा हुआ है तो जब यह गुजर रहा था तो यहां पर जो है वो volcanic eruption हो गय थे और इस volcanic eruption के कारण से इस इलाके में black soil आ गई थी और आपको पता है कि black soil में सीधी सी बात है cotton cultivation काफी जादा होता है तो यह जो गुजरात मतलब कि पाकिस्तान का region होने वाला end of the stone राजस्थान का इलाका होने वाला है यहां से cotton काफी जादा निकल के आएगा गुजरात का यह जो सौरास्ट वाला पार्ट है यहां से rice cultivation बहुत जादा होती है तो rice cultivation यहां पर देखने को मिलेगा फिर सरसो हो गई ठीक है तो इस तरीके कि जितने भी mustard oils वगरह हो गई या date palm वगरह हो गया वो हमें इसी इलाके में देखने को मिल जाएगा तो again geography is very important to study the history ठीक है तो इसलिए देखे हम लोग ने सारा कुछ discussion हम लोग ने जोगरफी वाले lecture ने ही कर रखा है और उसको हम लोग यहाँ पर apply कर रहे हैं तो हम लोग ने अलरड़ी देख लिया यहाँ पर scene क्या चीज़ हो रही है तो cotton cultivation अब आपको कभी भूलेगा नहीं क्यों होती है पाकिस्तान में क्यों मिला पाकिस्तान से ठीक है हाला कि climate change हो रहा है climate change के कारण से desertification फैल गया है और उस desertification के कारण से सहारा desert से सहारा कहां पर है अफरीका में अफरीका से फैलते हुए Arabian Peninsula में फैला Arabian Peninsula से फैलते फैलते यह पाकिस्तान तक आ गया है इरान हुआ फिर पाकिस्तान हुआ और यह इलाका desertified हो गया है इसलिए तो UNCCD बनाया गया है United Nations Convention to Combat Desertification यही रीजन है तो उस समय पाकिस्तान जो था वो इस तरीके से desert नहीं था वो तो desertification हुआ है और यह climate change अगें ठीक है चले खेर यह तो आप लोग समझ गया होंगे Now the next question आता है अब हम लोग जरा इस Indus Valley Civilization का expansion देख लेते हैं कि कहां कहां पर यह फैला हुआ था इसके expansion को देखेंगे तो फटा फटा हम लोग एक काम करते हैं map ही देख लेते हैं तो यहाँ पर देखेंगे आपको एक map देखने को बिलेगा this is basically Indus Valley Civilization का map इसको मैं highlighter ले ले लेता हूँ जो important places हैं वो मैं आपको बता दूँगा जैसे देखें यहाँ पर एक बलुचिस्तान इलाका है यह बलुचिस्तान इलाका काफी important इलाका हुआ करता था दूसरा इलाका था राजस्थान का इलाका, तो ये जो राजस्थान का पूरा इलाका है, ये इलाका काफी important था, तीसरा ये सौराष्ट का region काफी important था, चौथा रीजियन, जमु कश्मीर का इलाका था, इसमें भी अगर देखेंगे, हम लोग कुछ important zones हैं, जैसे zone का मतलब हो गया, देखेंगे, यहाँ पर मांडा आपको दिखेगा, in fact, यहाँ पर बना नहीं हुआ है, कोई बात नहीं हम लोग इसको लिख देते हैं, तो यहाँ पर मांडा इलाका होता था and this is the northern most territory of Indus Valley civilization, तो यह northern most territory थी, किसके पास में थी, यहाँ पर देखिए, चंबल रिवर होगी, बना है कि नहीं बना है, ओके, नहीं बना है, कोई बात है, यह चंबल रिवर के पास में, यह इलाका हुआ करता था, और यह northern most territory है, इसी तरीके से, अगर हम लोग western most territory देखे, तो यहाँ पर सुथकागेंड दोर यह इलाका आया करता था, तो देखिए, अगीन यहाँ पर शायद बना नहीं हुआ है, सुथकागेंड दोर, यह बना हुआ है, देखे, यहाँ पर है सुथकागेंड दोर, और यह western most इलाका था, ठीक है, यहाँ पर river जो थी, है, डैमाबाद, और यह जो दैमाबाद है, यह basically, इसकी, कहाँ लिजे की सबसे नीचे की, या फिर कहाँ लिजे की, southern most territory हुआ करती थी, दैमाबाद, यह दैमाबाद, गोदावरी नदी के तटपे था, गोदावरी रीवर के यह coastal इलाके में आ जाता है, और यह हो गई, हमारी north हो गई, west हो गई, और south हो गई, अब हम लोग आ जाते हैं जरा, अपने eastern side में, eastern side में, हमारी जो territory थी, उसका नाम था, आलमगीरपूर, अब देखें, यहाँ पर I guess, बना नहीं हुआ है, कोई बात नहीं, यहाँ पर जो है, गंगायमना के तक पर, यहीं पर जो है, आलमगीरपूर था, A-L-A-M-G-I-R, आलमगीरपूर यह हो जाती है, इसकी, eastern side trip, तो हम लोग ने east-west, north south, चारोर देख लिया, इसके अलावा कुछ और भी important यहाँ पर देखिए, सुर्को ताला, सुर्को ताला भी जो होती है, again, important इलाका है, इसी तरीके से देखिए, यहाँ पर धुला वीरा हो गया, धुला वीरा के अलावा, यहाँ पर देखिए, बाला कोट बगर है, यहाँ पर देखिए, तो चार पोट दिख गया आपको एक ये बाला कोट दिख गया, नमबर वन दूसरा ये आपकी आलन दिनो, ये दूसरा पोट हो गया तीसरा पोट आपको दिख जाएगा लोथल के फॉर्मिट पर, तो तीन आपको पोट इलाके दिख गया है, ठीक है, इसके अलावा कुछ important और भी है, ऐसे देखिए, यहाँ पर राणा घुंड़ाई हो गया, फिर उसके बाद से इसी तरीके से और भी अगर कुछ बना हो तो बना हो, कहर कोई बात नहीं, ऐस सच important कुछ खास नहीं है यहाँ पर, ठीक है बागी देखिए, यहाँ पर अगर आप देखेंगा तो रोपड आपको देखने को मिल जाएगा, आलमगीरपूर यहाँ पर देखिए, बना हुआ है, मैंने यहाँ पर लिख दिया हो, कहर कोई बात नहीं, आलमगीरपूर हो गया, इसी तरह यहाँ पर एक जोन अगर मैं बताऊं, तो यहाँ पर एक लाइन जा रही है यह जो इंडस रिवर है, यह बेसिकली इंडस रिवर के अगर राइट साइड में आप देखेंगे, तो यहाँ पर मोहन जोदोडो देखने को मिल जाएगा, और यहाँ पर तो हरपा वगर देखने को मिल जाएगा, वही इसके लेफट साइड में देखेंगे, तो काली बंगा हो गया, बनस्वली हो गया, चनहुदारो हो गया, यहाँ पर देखें, चनहुदारो आईगे, लिखा होगा कहीं, खär नहीं लिखा है, चनहुदारो एक और इलाका आजाता है यहां देखें चन्हुदारों लिखा हुआ है देन धोला वीरा वगर हो गया तो कई बार क्वेश्चन यह पूच दिया जाता है कि जो इस तरीके से अलग-अलग कर रही थी क्लियर हो गया क्या चीज़ है ओके नाव वापस कमिंग बैक तो आजाते हैं पर तो हरपन यह हम लोग देख लिया था महरगल के बारे में जिग्राफिकली था civilization was covered पंजाब, सिंद, बलुचिस्तान, राजस्थान, गुजरात, वेस्टरन, उत्तर प्रदेश इट extended from सुथ का गेंडोर यह बलुचिस्तान में था वेस्टरन most territory थी वेस्ट में आलमगीरपूर, यागेन, यूपी में आ जाएगी, मांडू, जमुकश्मीर में, चेनाब रिवर के पास में और नॉर्थ में दैमाबाद जैसे बना हुआ है, हलाकी जो होता है, जमुकश्मीर ही था and south में हमें देखने को मिल जाएगा कि दैमाबाद है, okay, south में आ जाएगा, ठीक है some indus valley sites also have been found in as far as अफगानिस्तान और तुर्कमिनिस्तान में भी कुछ-कुछ इलाके हमें देखने को मिलते है one important fact here, कि जो अलहन दिनो है, जिसको कि हम लोगों ने बोला था, कि ये port इलाका था, ये smallest site है indus valley civilization की, clear हो गया क्या चीज़ है, आगे बढ़ते हैं, ये हम लोगों ने sites देखी लिए हैं, आगे बढ़ते हैं, अब हम लोग चला इसकी कुछ properties की बारे में पर discuss करते हैं, properties से पहले again मैं आपको थोड़े से यहाँ पर फिर से एक कह लिए कि fact के बारे में अगर बता दुगा जाए, तो fact के बारे में अगर बात करेंगे, तो थोड़ी से आपको एक idea दे देता हूँ, हलपन civilization और Mesopotamian civilization के बीच में difference को ले करके, तो देखिए अगर इ Mesopotamian civilization और यहाँ पर हमारी हरपन civilization, suppose this is हरपन civilization, अगर बात करेंगे इनके, अगर बात करते हैं इनकी किस तरीके से लिखा जाता था, what were the sculpture या फिर कह लिजे कि writing किस तरीके से हुआ करती थी, तो writing होने के लिए यहाँ पर कीलाक्षर टाइप का था, कीलाक्षर, ठीक है, और यहाँ पर क्या थी, expression type की हुआ करती थी, तो expression वाली यहाँ पर language हुआ करती थी, pictographic बोलते हैं, expression वाले को बोलते है, pictographic, ठीक है, भावचितरात्मक बोलते हैं इसको, तो pictographic यहाँ पर हुआ करता था, अगर इसके urban management की बादें, urban planning के बारे में अगर बात किया जाए, तो यह लेस डवलब्ड थी लेकिन ये हाईली डवलब्ड दी है जो हलपन सिविलाइजेशन है अगर बात करें इसमें ब्रिक की तो आपको पता ही है कि अब तक जो है वो फायर आग की खोज हो चुकी थी लेकिन फिर भी मेसोपोटामिया वाले रॉब ब्रिक का इस्तमाल करते थे मतलब कच्ची इटो का जबकि ये क्या है बॉंट ब्रिक का इस्तमाल करते थे मतलब जला करके पका करके पकी हुई इटो को लगाते थे रिलिजियस प्लेसेश के बारे में अगर बात किया जया तो देखिए मेसोपोटामियान में बिल्कुल religious places जो है वो मिले हैं पाएगा है बाट यहां पर कोई भी as such proof नहीं मिला है कि हम लोग बोले हरपन civilization में मंदीर वगरे मिलते थे या फिर कोई भी religious place वगरे मिलते थे ऐसा कुछ भी नहीं था अगर seals के बारे में बात किया जाए seal मतलब की जो मुहर वगरे लगाई जाती है मुहर का मतलब हो गया जैसे seal होता है ना कि माली जै कि कोई trade भेजना है तो वहाँ पर आप seal मार देते हैं जैसे train वगरे में आप लोगों देखा होगा कि जितने भी freight trains होती है वहाँ पर seal लगी होती है और साथ ही साथ में rectangular हुआ करती थी यह सब के सब excavation से archaeological site से मिला हुआ है clear हो गया तो यह चीज़ आप लोग नोट कर लीजेगा आगे अगर हम लोग बढ़ा जाए और देखते हैं कि अब कुछ important civilizations के बारे में थोड़ा सा और बात कर लेते हैं मतलब हरपन civilization के अंदर में ही बहुत सारी cultures actually developed थे again यह आपके slide में नहीं है इसलिए ध्यान में रखिएगा slide में तो यहाँ पर देखिए हमारे पास जो इलाका था वो था बलुचिस्तान का इलाका इस बलुचिस्तान के अलावा राजस्तान का इलाका था इस राजस्तान के अलावा चनहुदारो का इलाका था similarly एक और इलाका था जो हरपन का था हरपन्स का इलाका था हरपन में तो सीधी से बात है यहाँ पर हरपन ही culture होगी तो यहाँ पर हरपन culture हो जाएगी चनहुदारों में जरेकल्चर हुआ करती ते उसको बोलते है छुका जुकर छुका जुकर ढिर्ष हालाक कि अभी इसका नाम भी आएगा आगे जब हम लोड डिस्क्ष करेंगे राजस्तान में सोथी कल्चर है यहाँ पर सोथी कल्चर हुआ करती थी और जबकि बलुचिस्तान में कुली नाल कल्चर हुआ करती थी This is कुली नाल कल्चर ठीक है कुली नाल कल्चर कैसे याद रखेंगे इसको ठीके बलुचिस्तान हमारा इलाका जो आता है पीयोकी में आता है बलचिस्तान हमसे कती हो गया है कई बार है आप लोest ओहां से आपको याद हो जाएगा हरपन में आपको याद करने जूरूती नहीं है लिएशेटी हरपन खतम हो गया काम याद हो गया آ Admiral embedded चलिए अब हम लोग जिरा इसके locations से अच्छा अगेन थोड़े से और facts के बारे में बात कर लेते हैं कुछ और भी facts हैं जो आपको ध्यान में रखनी हैं जैसे जो graphical location के basis पे कई बार आप लोगों से पूस रता है कि कौन सी site सबसे बड़ी है तो सबसे बड़ी जो site है उसका नाम है मोहन जोदारो मोहन जोदारो ठीक है मोहन जोदारो दूसरे नंबर की जो है वो हडपा होती है हडपा civilization मतलब हडपा हो गई तीसरी जो site है वो है राखी गड़ही और जो चौथी site है उसका नाम है धौला वीरा धौला वीरा ठीक है this is धौला वीरा actually now किस तरह से याद रखें इसको देखें महा राधा बस काम ख़तम याद हो गया आपको महा राधा महा मतलब हो गया महां जोदरो हा से हो गया हलपा रा से हो गया राखी गड़ी और धा से हो गया धौला वीरा एरिया के basis पे ये बेसिकली जो होता है वो बढ़ते मतलब घटते क्रम में हैं इस तरीके से लगा हुआ है clear हो गया now आगे बढ़ते हैं और जड़ा आगे और देखते हैं टाउन प्लानिंग को ले करके आप जड़ा देखना शुरू करते हैं लेकिन हम लोग सारा हरपन सिविलाइजेशन इसी वीडियो में कवर करेंगे ताकि आपको कहीं और कुछ भी देखने की जरूरत ना पड़े और मेंचीज यह है यार मूवी तो कंप्लीट होनी जरूरी है न अब ऐसा तो है नहीं आधी मूवी उन छोड़ करके आप भाग जा को लेकर के तो सिटी जो थी वो बेसिकली दो पार्ट में डिवाइड़िट थी उस दो पार्ट में एक जगा पे रेजर प्लेटफॉर्म था जिसको हम लोग अपर सिटाडल बोलते थे और दूसरी तरफ जो होता है वो लोवर सिटाडल थी इसका मतलब क्या चीज है मतलब यह है कि यहां पर माल लेते हैं कि सपोस कोई एक सिटी है अब सिटी मतलब की हरपन सिविलाइजेशन कोई सिटी नहीं है हरपन सिविलाइजेशन के अंदर में बहुत सारी सिटी है जैसे हरपा एक सिटी थी मोहन जोदरों एक सिटी थी बनावली एक सिटी थी चनहुदारो एक city थी सुर्कोताड़ा एक city थी सुटकागे इंडोर एक city थी लोथल एक city थी डाबर एक city थी राजगोट city थी तो इस तरीके से बहुत सारी city है clear in city में divided format में था एक divided था जो एक height पे था मतलब कि यहां के लोग height पर रहते थे और बाकी लोग नीचे जमीन पर रहते थे अब यह जमीन और यह काम कब अंतर आप करेंगे जब आदमी के अंदर जो होता है वो एक difference करना होगा तभी ना आप अंतर करेंगे यहाँ पर actually high-five लोग रहते थे high-five लोग और यहाँ पर lower class के लोग रहते थे तो यही basically एक difference है यहाँ पर कि यहाँ पर higher class और lower class का difference था यह difference basically economic side से था यहाँ पर कोई समाजी की स्थिती कोई world व्यवस्था world system नहीं है कि ब्रामर्शत्री वैश शूदर वाला system है नहीं यहाँ पर basically पूरा का पूरा economic status के basis पे था और यह economic status इसको दो पार्ट में divide करके रखा था one was जो high class के लोग थे जो upper citadel पे रहते थे और lower class के लोग होते थे जो lower citadel के basis पे रहते थे अब देखी होता क्या था higher वाले class वाले लोग क्या करेंगे lower वालों को आने से यहाँ पर रोकेंगे तो रोकने के लिए क्या करते थे fortification कर देते थे fortification मतलब किला बंदी कर देते थे यह किला बंदी अब यह किले बंदी जो होती है हमें अलग अलग तरीके से देखने को मिली है कई जगों पे किलाबंदी हमें सिंगल फोटिफिकेशन देखने को मिला है कई जगों पे हमें सेपरेट फोटिफिकेशन देखने को मिला है और कई जगों पे हमें नो फोटिफिकेशन देखने को मिला हुआ है अब देखिए इन सारे लोगों के बारे में काईदे से तो हमारे पास किवल और किवल fact है बट हम लोग एक story बना करके याद करेंगे ताकि और अच्छे से concept भी clear होगा याद भी हो जाएगा और आपको लंबे समय तक याद रहे लेकिन फिलहाल अभी सिटालेल के बारे में आप लोगों को clarity हो गई है fortification की जरूरत क्यों है ये clarity हो गई है आगे देखते हैं तो यहाँ पर basically जो houses और roads थे वो basically grid system थे grid system क्या होता है grid system होता है ये मा लेते हैं कि ये जो है वो अलग-अलग road है ये single road है ये ये road है देखिए छुटी-छुटी road जा रही है ठीक है ये road है और इस road को basically ये cut कर रहा है आज की date में देखे government of India भी यही follow कर रही होती है जब भी urban planning करना होता है इस तरीके के format को हम लोग बोलते है ये sector model this is actually sector model कई बार आप लोग ने सुना होगा जितने डैली वाले लोग होंगे उनको पता होगा द्वारका sector 9 द्वार्का sector 8 द्वारका sector 7 द्वारका sector 32 ठीक है तो इस तरीके से sectors बने हुए है similarly greater noida में भी centers बने हुए है noida में भी centers बने हुए है बने गर नहीं बने है तो इस तरीके से basically sectoral model था जहां पर यह जो roads है यह सब roads है यह दूसरे को 90 degree पे cut करते थे एक तो यह चीज दूसरी चीज जो road बने होते थे जो houses वगर है बने होते थे वो house मालेते हैं कि यह house है यह मालेते हैं कि house है अब इस house की एक connectivity तो main road से है और एक पीछे जो है वो गली से connectivity maintain है अब देखिए road पे अगर आप दरवाजा बना देंगे CDC सी बात है पूरा का पूरा pollution आपके घर में चला जाएगा इस वज़े से यह लोग पीछे के साइड में अपनी door और window बनाते थे जिससे की एक तो connectivity हमें maintain हूँ दूसरी pollution भी ज़्यादा घर में न घुसने पाए तो यह देखिए again story के वल है यह सही है कि नहीं है यह नहीं बताए जा सकता है आपको fact यहाँ से याद हो जाएगा कि जो doors और windows हुआ करते थे वो back side में मतलब कि back yard में फुल रहे होते थे जो की connecting line connecting road हुआ करते थे जो main road नहीं हुआ करते थे वो केवल और केवल एक गलियारा type का हुआ करता था bond bridge use किया करते थे ठीक है और यह जो होती है remarkable features है हड़पन की हाला की एक जगा पर unborn brick भी use किया गया है कौन सी जगा है थोड़े ज़र मैं भी बताऊंगा आपको और बताऊंगा तो यार भी हो जाएगा आगे देखिए great baths served as the ritual bathing found in the upper citadel of mohan jodron mohan jodron में एक जो होता है great bath भी मिला है नहांगार भी मिला हुआ है इसको ritual bathing भी बोलते है लेकिन यहां से एक चीज़ confirm हो जाते है कि जो इंडस वैली civilization के जो लोग थे वो hygiene को बहुत ज़दा priority देते थे साफ सफाई को बहुत ज़दा priority देते थे साथ ही साथ बहुत सारे dust beans भी मिले हुए है मोहन जोदलों में और in fact हर एक road पे मिले है यानि कि ये लोग जो है sanitation को और जो साफ सफाई उसको काफी आदा ध्यान में रखते थे grandry भी एक मिली हुई है बहुत बड़ा सा अनगार इसको बोलते है अनगार जहां पर greens को रखा जाता है बहुत भी बहतरीन था यहां पर एक important चीज़ है rainwater harvesting की fundा था हर एक घर में rainwater harvesting system थी जिससे कि हमें पता चलता है कि ये लोग water management भी बड़े अच्छे से जानते थे ये water management की यहां से हमें जानकारी मिलती है हलाकि हमें लोथल और चनुदालों से भी water management की कहानी मिलती है इसके बारे में आपनों बात भी करेंगे आगे अगर बात किया जाए agriculture and trade related अब agriculture और trade related बात ही क्या थी इससे पहले अगर बात किया जाए कि यहां का आखिर में जो living condition के लिए लोग जो job use करते थे वो कौन-कौन सी थी तो इसमें agriculture का काम करते थे लोग agriculture के अलावा trader थे trader के अलावा ये लोग artisan भी थे artisans और artisan के अलावा agriculture trader निन सब के अलावा कुछ और लोग भी थे जो अलग-अलग काम भी करते थे जैसे animal husbandry this is animal husbandry now the next question comes अच्छा अभी आगे की slide में आई जाएगा तो आगे की slide में देख लेंगे in this region was fertile in the ancient time otherwise it would not have supported towns and villages मतलब काफी आदा उस समय जो होता है fertile था यहाँ पर agriculture वगरे किया आता था यहाँ पर कौन-कौन सी चीज़े बोई जाती थी एक तो गिहू हो गया बारले jaw हो गया, peas हो गया sesame हो गया, mustard हो गया, लोथल हो गया लोथल में people जो होता है वो rice वगरे हो आते थे मैंने आप लोगों को अभी बताया हुआ है कि देखिए यहाँ पर Pakistan का जो region था, वहाँ पर cotton होआ करता था क्योंकि black soil होती थी गुजरात का जो region था, लोथल वगरे है वहाँ से rice मिला हुआ है हमें इसके बारे में भी हमें जानकारी हो जाती है राजस्थान का जो इलाका है wheat हो जाता है, वहाँ से wheat के लावा बारले हो जाता है, मतलब jaw हो जाती है बाकी मैंने आप लोगों को बताया था कि oil seeds यहाँ पर होते है और लेकिन यहाँ से एक चीज पता चल गया कि जो textile industry होने वाली है यह काफी रहादा डबलब होने वाली है और यहाँ क्योंकि यहाँ के लोग animal husbandry भी करते थे animal husbandry करेंगे तो wool तो मिलेगा ही मिलेगा और ठंड में यह लोग क्या cotton के कपड़े पहन के रखी नहीं क्या obviously common sense है चलिए खर दो देर वास्ट्रक्चर्स यूस्ट्टू स्टोर water, governments और नाला मतलब बिसिकली यहाँ पर water management काफी अच्छा था जिसको हम लोग ने अभी थोड़ देर पहले ही discuss किया हुआ था और यहाँ आपर basically canal irrigation और channels होते यह सब तो नहीं मिले है लेकिन चन हुदारों से चन हुदारों से एक pipe structure जरूर मिला है यह pipe structure यह आपको ध्यान में रखना है कि चन हुदारों से मिला हुआ है भी हम लोग आला की discuss भी कर लेंगे इसको इंडस वैली पीपल के जो लोग थे वो short distance और long distance दोनों तरीके के trade ही किया करते थे foreign trade भी होते थे जैसे कि हमारे पास अगर बात करें इंडस वैली civilization इसके साथ में Sumerian जो civilization थी है जिसको हम लोग बोल रहते है Mesopotamian civilization इनके साथ में हमारा trade काफी अच्छा था अच्छा ट्रेड के लिए सीधी सी बात है यहाँ पर क्या है dockyards है यानि कि हमारे पास ports है अब सीधी सी बात है किस तरीके से trade होगा waterways के माध्यम से trade होगा अब waterways अगर होँगे तो सीधी सी बात है यहाँ पर ships और जो boats है यह भी developed होँगे मिलेंगे ही मिलेंगे बिलकुल मिलते भी है in fact छोटे-छोटे toys के format में हमें 9 अगर है मिली हुई है अब यह 9 लोग खाली खिलोने तो बनाएंगे लिए waterways के इस्तेमाल करते ही होँगे तो they used boats as well as the bullet carts for transportation और इन दोनों का हमें एक prototype जो है वो खिलोने के माध्यम से toys के माध्यम से हमें मिला हुआ है अलग अलग जगों पे मिला है इसके बारे में अब लोग को बताया कि square shape और rectangular shape दो तरीके के हुआ करते थे और इस पर जो seal है उस पर कोई ना कोई photo तो बनी ही होगी photo के रूप में यहाँ पर जो है वो कह लिजे कि one hand rano type का बना होता था और साथ में पशुपती शिवा बने थे पशुपती शिवा ठीक है पशुपती शिवा भी बने हुए थे यह सब के बारे मैं भी बताऊंगा क्या है developed a uniform system of weight and measures अब देखिए यहाँ पर again एक important चीज़ है weight और measure के लिए यह लोग cubic system यूज़ करते थे cubic system का मतलब क्या है जैसे आज देखते हैं कह लिए कि डिवीजन बेसिस यूज़ करते थे डिवीजन बेसिस का मतलब डेसिमल का मतलब समझे 0.05 इसका अगला जो weight हुआ करता था 0.1 इसका अगला 0.2 इसका अगला 0.4 इसका अगला 0.8 इसका अगला 1.6 समझ में आया तो यह basically double double होते आ रहा है तो यह जो double हो रहा है decimal और division यह दोनों इस्तमाल किया आता था इन फार्मिट आफ वीड एंड मेजर समझ में आ गया क्या चीज़ है आगे बढ़ते हैं seal and one second let me erase it seal and sealings were used in trade marks of ownership mean to guarantee the quality of the product तो सीधी सी बात है seal क्यों लगाते हैं बताने के लिए अपना दिखाने के लिए in fact आज की डेट में कोई भी product आप खरीते हैं उसके उपर hologram लगा होता है क्यों लगा होता है hologram वो इसलिए लगा होता है ताकि authentic रहें कहा जाता है hologram जरूर चेक करके खर समान खरीदिये तो यह basically seal and sealing जो थी वो hologram युगा करती थी उस समय का 3D hologram था बस यह है कि उस समय इतना physics लोग पढ़े नहीं थे कि hologram जो है वो develop कर पाए तो अपना seal वगार है तयार करके रखे थे और वैसे भी आज की डेट में चितना चोरी चकारी हो रखे यह उतना इंडेस वैली में थोड़ी ना चोरी जगा रही था चोर वगार मिले ही नहीं है चलिए खर कोई बात नहीं जोक सबाट most of the seals were made of steel tight तो steel tight एक तरीके का soft stone होता है जिसको मतलब seal वगार बनाने के लिए use किया जाता था a few of the seals were also made of gold ivory, agate, terracotta, chard and fiance यहां पर एक चीज़ आपको ध्यान देनी है कि iron नहीं था iron क्यों नहीं था क्योंकि सीथी सी बात है अभी हम लोगों देखा कि हम लोग basically पढ़ रहे हैं जो हमारी यह calcolithic age है तो इस calcolithic age में जब तांबा है केवल सिर्फ और सिर्फ जब copper है iron है ही नहीं तो कहां से iron मिल जाएगा iron मिलेगा कब जब वैदिक system स्टार्ट हो जाएगा वैदिक age ही स्टार्ट हो जाएगा तब जाकर के iron मिलना शुरू होगा यानि कि यहाँ पर इंडस वैली में iron को छोड़ दिया जाए तो सब मिलेंगे gold मिलेगा, copper मिलेगा, silver मिलेगा, tin मिलेगा, इसके अलावा आपका ivory मिलेगी, terracotta मिलेगा, chard मिलेगा, सब कुछ मिलेगा लेकिन iron नहीं मिलेगा, clear हो गया, आगे बढ़ते हैं Now the domestication of animals के बारे में बात कर लेता है कि कौन कौन सी चीज़े हैं, कुछ यहाँ पर देखिए, हम लोग जो बाते करेंगे वो थोड़ी सी unauthentic भी हो सकती है because sometimes जो है, वो question भी इस तरीके से आया हुआ है But still, हम लोगो देखेंगे वो जो NCRT में लिखा हुआ है We are going to follow the NCRT, देखेंगे क्या चीज़ है तो यहाँ पर basically mixed type की farming देखने को बलती है अर अपन civilization में क्योंकि लोग agriculture भी किया करते थे और इस agriculture के साथ-साथ animal husbandry भी किया करते थे दोनों बाते किया करते थे तो domestication of animals का अगर बात किया कौन कौन से जानवर पाले आते थे तो जितने भी milk producing, जितने भी दूद देने वाले हैं milk producing जितने भी animals हैं वो सब होते थे जैसे buffalo हो गया, goat हो गया, cow हो गई, sheep हो गया, pig हो गया, goat होई गया न ठीक है अब सीधी सी बात है, cow है तो bell तो हो गई होगा, अब bell है तो sahn भी होगा ही होगा ठीक है, तो ये सब चीज़े होती है, तो dogs और cats भी जो होते हैं, domesticate किये जाते थे और ये dog और cat का जो funda है, वो हमको मिलता है चन हुदारों से आपको कुछ भी याद करें, जूरत नहीं पड़ेगी, मैं सब के सब अभी एक साथ याद करवा दूँगा, आपको सारी funda याद हो जाएगा इसके लावाद जो hummed bulls है, वही जो sahn है, were favored and kept asses and camels which were used to beast of burden तो basically यहाँ पर हमें camel और horses में थोड़ा सा confusion है कि क्या हुआ होगा, बट still आप लोगों से एक बार UPSC में in fact question आ चुका है कि horses बगरे के remains मिले हैं तो वहाँ पर answer भी दिया गया था, yes मिले हुए है, सुथकागेंडूर वगरे से मिला हुआ है, तो वहाँ पर हम लोगों मान के चलेंगे कि camel और horses दोनों ही available थे इस civilization के अंदर में, clear हो गया, आगे देखते हैं there was an ambiguous evidence of horse report, तो हम लोग ने अभी देखा horse report को लेकर के ambiguity है, सुर्क उताड़ा में, सुथकागेंडूर नहीं, सुर्क उताड़ा में, and Mohan Jodhra and from the Lothal, but it has now been confirmed, कैसे confirm हो गया, UPSC ने question पूस दिया है, और उसमें answer दे दिया था, इस वज़े से हमारे लिए ये जो ambiguous evidence था, अब वो evidence में बदल गया है, ठीक है, sometimes exam also helps in reading all these topics, चलिए खेर, elephants were also known for elephants and rhinosaurus, तो rhinos वगरे हमें मिला है, क्योंकि ये जो हमारी पशुपती शिवा है, Lord शिवा जो है, उनके ये चारो और में ये animals को दिखाया गया है, तो वहां से हमें पता चले जाता है कि क्या क्या सिस्टम था, अब हम लोग ज़रा society के बारे में discuss कर लेते हैं, society के बारे म जो आपको ध्यान में रखनी है, firstly आपको ध्यान में ये रखना है कि यहां पर slavery system चलता था, तो slavery system के भी प्रमाड मिले हैं, इसलिए slavery system चलती थी, दूसरी सती system यहां पर था, कैसे पता चला, क्योंकि यहां पर couples burial मिले हुए हैं, मतलब कि यूगल शवाधान, यानि कि दो ल यहां पर लोगों को मिला हुए, in fact यहां था कि humans को कुते के साथ में भी पाया गया है, इसके burials भी पाये गये हैं, इसके भी शवाधान पाये गये हैं, यानि कि जो dog था, वो काफी यादा लोगों के बीच में एक friendly nature का था, लोग पालते थे, तो society seems to be stratified based on the class and this class was basically based on the economic status, यह economic status के basis पे division हो रखा था, based on the settlement pattern, location of greenery and objects found in the burial, one can say thoroughly there existed social inequality, समझ में आगे हैं, social inequality किस तरीके से, again, there was, there was slavery system, people of India were beauty conscious and this is reflected in dressing sense and the ornaments used, तो बहुत सच सजा करके रहते थे, सच सजा करे रहेंगे तो सीदी सी बात है, कोई ना कोई एक beauty parlor तो मिलेगा ही मिलेगा, यह जो beauty parlor था, वो चन हुदारों में था, चन हुदारों में, अब चन हुदारों में आपको जब beauty parlor दीखेगा, तो क्या होगा, यहाँ पर, एक तो this should be open to all, open to all होना चाहिए, हम लोगों ने बात किया था, fortification होती थी, होती थी कि नहीं होती थी, fortification होती थी, high upper citadel हुआ कर any fortification, और इसी लिए, this is exception, यह exception है, क्योंकि यहाँ पर किसी भी प्रकार की fortification नहीं पाई गई है, clear, एक तो यह हो गया, दूसरा, aesthetics यहाँ पर maintain करके रखना होगा, aesthetics का मतलब क्या, सुन्दर्ता, अरे भाई, सीधी सी बात है, beauty parlor बनाना है, तो दिखावा तो करना पड़ेगा, सुन्दर्ता बनानी पड़ेगी, इस aesthetics के लिए यहाँ पर burnt bricks का तो use किया जाता था, normally जो burnt bricks हुआ करते थे, वो rectangular, rectangular का मतलब क्या हो गया, कि यहाँ पर cuboid shape के यह हमें bond bricks हुआ करते थे, बट यहाँ पर aesthetics को maintain करने के लिए, curvy यहाँ पर हमें brick देखने को मिले है, तो यहाँ पर curvy brick देखने को मिले है, थोड़ा सा एकदम सुन्दर्ता बनाने के लिए इस तरीके के brick वगरे आ गया है, जिससे की सुन्दर्ता maintain रहे, first thing, इसके अलावा यहाँ पर pictography बहुत ज़्यादा की गई है, दिखाया गया है, अब pictography में अचानक से बिली का पीछा करते हुए कुटे का फोटो बना दिया गया है, अब बताईए, पिक्टो ग्राफी में भी यह लोग कुटा बिली बना रहे हैं, खैर देखिए, जो भी है, कुटा बिली बना करके रखेते हैं और यहाँ से हमें यह फोटोग्राफ मिली हुई है, जिससे हम लोग बोल सकते हैं कि बिली और कुटे का भी domestication किया जाता रहा होगा, समझ्या है क्या चीज़ है, तो चनुदारों के बारे में आप लोगों को एक idea लग गया होगा, बिसिकली यहाँ प इसको ब्यूटी पार्लर बोलाता है, चनुदारों से यह सब चीज़ें मिली हुई हैं, तो एक idea लग गया, चीज़ें समझ में आ गई होगी, एक याद भी हो ही गया होगा, भी हम लोगो लास्ट में जो है, इसको रिवीजन भी करेंगा, तो याद हो जाएगा, इसको बाद और्नमेंटेशन में भी देखिए, आईवरी है, हाथी दात है, गोल्ड है, तो यह गोल्ड वगरें क्यों करेंगे, लोग दिखाने के लिए करेंगे, सीधी सी बात है, अपनी prosperity दिखाने के लिए करेंगे ही करेंगे, तो मर्चेंट और प्रीस्ट क्योंकि ट्रेडर्स हैं, सीधी सी बात है, ट्रेडर्स होंगे तो वो अच्छे खासे economic status रखेंगे ही रखेंगे, हाईर क्लास में आ जाएंगे, सीधी सी बात है, जो दिएर में वाशिप आफ मदर गॉड़ेस, मदर गॉड़ेस की मतलब की मात देखने को मिली हुई है, योनी पूजा देखने को मिली हुई है, योनी वाशिपिंग, ठीक है, ये भी हमें देखने को मिली हुई है, साथ इसाथ में इनफेक्ट एक पिक्चर मिली हुई है, उस पिक्चर में जो मदर है, मदर मतलब की एक लेड़ी है, उस मदर के पेट से मतलब कि इस टमक से एक ट्री निकला हुआ दिखाया गया है, मतलब ये जो पूझा करते थे वो fertility की पूझा करते थे, तो ये basically fertility की पूझा करते थे, ये थोड़ा सा अलग जरूर है, अब रिलिजियस और रिलिजियस प्राक्टिस के बारे में देखिया आही गया फ़र आपट इसके बारे में भी डिस्कुस करी लेते हैं विट रिचुवल सिग्निफिकेंस इंडिगेट दा इग्जिस्टेंस आफ कलेक्टिव वर्शिप ग्रेट बात मोहन जोड़ू विट रिचुवल सिग्निफिकेंस प्रिवलेंस ऑफ कल्चर ऑफ फॉर्टिलिटी एंड मदर गॉर्डनेस वर्शिप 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 दो तरीके के पेड़ की पूजा की जाती थी एक तो पीपल का पेड़ होई गया दूसरा जो है वो नीम ट्री था जिसकी ये लोग पूजा करते थे तो नीम ट्री आज वाल एज द़ा पीपल ट्री दोनों के बारे में पूजा किया करते थे ये लोग अन्द सेल फेमस डाइटी जो थे वो प्रोटो शिवा या जिसको हम लोग पशुपती शिवा भी बोलते हैं डाइटी सराउंडेट बाइ अनिमल कौन कौन से अनिमल से सराउंडेट हैं बकरी से हैं, हाथी से हैं, टाइगर से हैं एंड एंटलप से हैं क्लेर हो गया, याद रखेगा, ये क्वेस्टन पूछे जाते हैं इस पे बेश्ट, इस वज़िया से इसको ध्यान में रखेगा, ठीक है? जैसे हमारे कैलीजे की जो अशोक चिन है, उसके भी चार ओर में हमें शेर बना हुआ है, सिमलली यहां पर भी जो है, वो मतलब गो टेलिफें टाइगर और इंटलप हमें देखने को मिल जाता है जैसा कि अभी हम लोग ने डिसक्स ही किया है, बिसाइट तो जो है, गेम आफ थ्रोंस भी देखे हुए होंगे, आप लोग अगर देखे होंगे, तो तो गेम आफ थ्रोंस में भी दिखाया गया है, लॉट अफ लाइट के बारे में, और यह जो लॉट अफ लाइट है, वो यहाँ पर भी पूजा किया जाता था, देख सकते हैं कि वर्शिप अफ दाफ फायर इस प्रूवड वाइद डिसकवरी ऑफ फायर अल्थर्स अफ लोथल, काली, बंगन, एन हरपा, ठीक है, का बिसिकली डिस्पोज करते थे, डेड़ बॉड़ी को, वन वाज़ अफ पार्शियल बरियल, आधा अधूरा, दूसरा होता था, जो कंप्लीट बरियल होते थे, पूरी तरीके से जमीन के अंदर में गार देते थे, अग्ध तीशरा होता था, जो बेसिकली यहाँ पर, ज यानि कि ये लोग rebirth में विश्वास करते थे क्योंकि इनके सारे समान को भी साथ साथ में रख दिया रहा है कुटा तक को रख दिया गया था अगले जनम में जब पैदा होंगे तो फिर उसका कुटा बन करके आएगा तो इस तरीके से जो होता है प्रोटो हिस्ट्री में रखेंगे इसको प्रोटो हिस्ट्री में और अगर यह डेसिफर कर ली जाएगी तो हम लोग इसको हिस्ट्री में डाल देंगे तो यह हम लोग ने last class में डिसकस किया हुआ था script जो है वो alphabetical नहीं है बलकि क्या है pictographic है यानि की expression वाली मतलब यहां पर जो है यूशेप और फिश के शेप मतलब मचली के शेप में ज्यादतर वर्ट्स दिखाए गया है अल्दो पढ़ाने ही गया है यह left to right और right to left दोनों ही लिखा जाता था और यह जो दोनों साइड में लिखी जाती है उसका नाम होता है ब्रुस्टो फेडन एक script होती है तो इस बिसिकली ब्रुस्टो फेडन script तो यह basically आपको ध्यान में रखना है script का मतलब क्या होता है यह इस तरीके चलती है left to right हो गया then right to left फिर उसके बाद से left to right फिर light to left यह होती है ब्रुस्टो फेडन script दोनों साइट से चल रही होती है now the next thing is technology and craft के बारे में discuss कर लेते हैं कि क्या चीज हुई है इस technology और craft को ले करके हलब पंज होते है बिसिकली ब्रॉंजेज को बिलॉंग करते हैं ब्रॉंजेज में क्या होता है कि इसमें कॉपर को कॉपर को टिन के साथ में mix करके ultimately ब्रॉंज बनाया जाता था और इस तरीके से इसको हिंदी में होते है कांस यह है तो कांसा बनाया जाता था इस तरीके से मिला करके they acquainted with the bronze which was the alloy of copper and tin they got copper from the khetari mines जो की राजस्थान में थी and although it would have been brought from the Baluchistan इसके अलावा ये लोग अफगानिस्तान से भी चीजे मंगा रहे होते थे और in fact जो अफगानिस्तान से ये लोग चीजे मंगाते थे उसका नाम था बादक्षा तो दप्लेस वाज बादक्षा बादक्षा जगा का नाम था तिन बादक्षा जो हम लोग ने बाती किया ब्रॉंच smiths constituted an important group of artisan in the harapan society weavers woe cloth of wool and cotton cotton के बारे में हम लोग ने देखाए कि पाकिस्तान से ये होती थी और वूल के बारे में animal husbandry होता था और सीजी सी बात है ठंड का मौसम में ये लोग मर जाएंगे बिचारे ठंड का कपला तो बनाना ही पड़ेगा brick laying was an important craft तो ये brick से बनाते थे चीजे देखिए boat making, bead making, seal making ये सब जो है important craft हुआ करते थे जिसमें से आपको bead making के लिए important याद रखना है कि इसकी industry थी और ये industry basically दो ज लगा दी गई थी दूसरा लोथल में लगाई गई थी क्यों क्योंकि बेचना भी है बाहर foreign country में बेचना रहेगा तो ये लोग लोथल port area में भी लगा रखे तो एक तो घर्म के लिए beauty parlor बाहर के लिए port वाले इलाके में बेचने के लिए bead की industries लगा के रखे हुए थे बाक था गोल्ड स्मेथ वर जुल्री मेडवाफ सिल्वर गोल्ड एंड प्रीशिस स्टोन से सबके बनाए जाते थे तो ये हम लोगों ने पूरा का पूरा discussion किया हम लोगों ने अपने पूरे सिस्टम के बारे में जहां पर हम लोग ने स्लेवरी सिस्टम मैट्रियाल का स्टी सिस्टम फूड हैबिट अच्छा फूड हैबिट के बारे में समझ लीजिए कि वेज और नौन वेज दोनों खाते थे सब तो पता नहीं कैसे थे दोनों खाते थे अब क्या खाते थे पता नहीं तो लाइफ के बारे में हम लोगों ने बात कर ही लिया है फिर हम लोग यहां पर हमारे एक साइट है यहां पर देखिए मिसिंग है यह एक्चुली हरपा है यहां पर गलती से मिस्पृिंट होगया है हलपा के लिए जो एक्षकिवेटर से उनका नाम थे अक दयाराम साइनी तो आप याद रखिए कि हालपा में दया की जाती थी तो याद हो जाएगा आपको दयाराम सायनी, यहाँ पर जो है, 12 Grandrees मिले हैं, City of Grandrees है, Figurine of Mother Goddess बगर है मिला हुए, तो इसमें कुछ खास जाता नहीं है, important कुछ खास नहीं है, हाँ ठीक है, यह ध्यान में रखिएगा कि इसकी दयाराम सायनी ने इसकी excavation की हुई है, मोहन जोद तब यहाँ पर लोग जो है, इसको मरे वोगों को दबा देते होंगे जाकर के, अच्छा एक चीज़ important है, हडपन civilization में जितने foreigners आते थे, अगर वो बिचारे foreigner अगर मर जाते थे, किसी वज़ए से इनकी death हो जाती थी, तो इनको यह लोग ले जाकर के हडपा में, इनका जो अबी अंतिम संसकार होता था, वो कर देते थे, लेकिन जो घर वाले, मतलब इंडस वाली के लोग हुआ करते थे, उसके लिए मोहन जोदलो जगा हुआ करती थी, तो नों समझ में आ गया, तो मोहन जोदलो बेसिकली जो होता है, खोजा गया था, आर्डी बेनरजी के द्व हो जाती है, तो डेथ के लिए आपको नहाना पड़ता है, तो उसके लिए देखे, ग्रेट बात हो गया, इसके लावाद उसको खाना और खिलाना होता है, तो यहां पर ग्रेनरीज वगरे भी हो गई, फिर उसके बास से यहां पर ब्राउंज बेश की महिला डांसर भी रख कर सकते हैं, चनुदारों के बारे में मैंने आप लोगों को बताया है कि this is basically what, this is the beauty parlor, यह beauty parlor था, इसकी मजूंदार ने खोज की थी, तो आप यह आ सकते हैं कि यहां पर मजनू, मजनू जो है, वो जाता है, चनुदारों में beauty parlor में जाता है, वहां पर देखने दाखने, म citadel, no brick, only stones, और वो भी कर्वी shape में मिली है, कर्वी shape में क्योंकि again aesthetics, तेरा कोटा model of bullock cart यहां पर देखने को मिल जाता है, ठीक है, काली बंगा में जबापाएंगे तो याद रखेगा, यह जो है, वो rural area था, यह इलाका rural area था और यहां पर basically agriculture हुआ करती थी, agriculture होगी तो सीधी सी बात है, यहां के जो लोग है, वो relatively less prosperous होंगे, मतलब गरीब type के लोग होंगे यहां पर, इसके जो खोज की गई है, वो घोज साहब के द्वारा की गई है, और इसमें अब यहां पर देखिए, अब इतना सब चीजे याद कर लिया आपने, इतना समझ लिया, अब यहां प क्यों? क्योंकि अगरी कल्चर होती है, मैसोपोटामिया cylindrical seal मिला हुआ यहां पर, इसके अलाबा यह लोग बिचारे, मतलब गरीब थे, तो यहां पर जो होता है, बरियल्स भी देखने को मिले है, यह लोग यहीं पर इनको बरी कर दिया आया था, यहीं पर लोगों को जो भ क्योंकि गुजरात का इलाखा है, राइस होगा, होगा, टेरा कोटा की हाउसे मिल जाती है, डबल बुरियल, ओके, यहां पर एक चीज में धियान रखना है, यहां पर आपको, कि अच्छा, एक और चीज यहां पर याद रखिएगा, काली बंगा में एक चीज यहां पर नह करते ही करते थे, यह तो आपकी नॉर्मल चीज है, लेकिन जो लोवर सिटा डेल के भी लोग रहते थे, वो भी लोग यहां पर फोर्टिफिकेशन करते थे, क्योंकि जानवर घुस ना जाए, इसलिए याद रख लिएगा, कि फोर्टिफिकेशन जो होती थी, वो डबल होत एक exception तो beauty partner वाला मिल गया था, जहां पर open to all था चनहुदारू, तो चनहुदारू में basically जो होती है, किसी परकार की fortification नहीं थी, क्योंकि यह open to all था, और बाकी दूसरा काली बंगा में हमें देखने को मिल गया, जहां पर double fortification है, लेकिन यहां पर जानवरों से बचने के पता जिया कि बीड की यहां पर industry थी, और साथी साथ में चनुदारों में भी बीड की industry थी, ठीक है, आगे देखते हैं, बनावली, बनावली जो होती है, नाम से ही पता चला है कि कुछ बनाने वाला चीज था, यहां पर जो होती है, वो no grid planning drainage system, यहां पर जो होती है, toy plaw दे जोशी जी ने खोजा हुआ है, तो यह सुरको तारा जोशी जी ने खोजा है, यहां पर important चीज है कि यहां पर धनी लोग बहुत ज़्यादा थे, मतलब कि यहां पर तीन format में society divided थी, एक थी जिसको बहुत ज़्यादा rich बोल सकते हैं, मतलब बहुत high class था, दूसरा एक middle class था और तीसरा जो है वो lower class था, मतलब एक मातर ऐसी city सुरको तारा है, जहां पर हमें middle class भी देखने को मिलता है, otherwise कहीं पर भी middle class देखने को नहीं मिलती है, clear हो गया, तो यहां रखेगा सुरको तारा, जो जोशी जी थे, जोशी जी जो हते हैं धनी थे और धनी के कारण से यहां यहां पर pot burials भी मिले हैं और boon of horses भी मिले हैं, यह ध्यान रखेगा, this is important fact here, now the next thing, धोला वीरा, धोला वीरा जो है वो again विष्ट जी नहीं हो जा है, यह एक stadium था, यह ध्यान रखेगा, धोला वीरा जो होती है, जो आज की डेट में पाकिस्तान side पड़ती है, यहां पर जो है, और इस inscription पे कुछ चीजें लिखी हुई है, जो हम लोग डेसी फर पड़ नहीं पाएं है, इसके लावा water management system में मिल जाता है, यूनिक features मिल जाते है, city जो है, वो तीन पार्ट में divide मिलती है, फिर है दैमाबाद, दैमाबाद कहां पर है, western महराष्ट, देखा था हम लोग के पास में इलाका पड़ता है, यानि कि ये भी dockyard से related है, खोज इसकी की गए थी, इस team के द्वारा, bronze image of chariot और इस तरीके से यहाँ पर चीजें मिली है, bronze image of chariot मिला, यानि यहाँ पर again dockyard से भेजने के लिए बात की जा रही होगी, इसलिए यहाँ पर इन सब चीजों को इस तरीके से कर लिया गया है, clear हो गया क्या चीज है, तो इस तरीके से हम लोगों ने पूरा का पूरा system देखा हमारे इस Indus Valley Civilization का, इसके decline के लिए कुछ भी clear तो नहीं है, बट स्टिल कुछ लोगों ने कुछ बाते कहीं हैं उनके बारे में देख लेते हैं, जैसे हमारे एक सा सहाब, वीलर सहाब बोलते हैं, वीलर सहाब और देखें, वीलर हो गए और साथ में garden child हो गए, तो मैं किवलों किवल चाइल लिख रहा हूं याद रखने के लिए, इन्होंने कहा कि आर्यंस ने इन्वेड कर दिया था, जिसके कारण से Indus Valley Civilization खतम हो गया, तो बिसिकली वील आर्यंस तोड़के बच्चों वाली बाते हैं, तो अगें बच्चों में बच्चों वाली बाते कहीं, now the next thing की flood आ गया था, ऐसा बोलने वाले बहुत लोग थे, जैसे रायक्स हो गया, डैलन हो गया, मैके हो गया, लैंपरिक हो गया, तो आपको याद रखने की जरूरत रह हैं, तो लिकिन ये याद रखेगा कि हाँ, destruction due to the flood भी हुआ था, इसके कहने वाले बहुत सारे लोग थे, टेक्टॉनिक प्लेट के कारणा से भी, earthquake के evidence हमें मिले हुए काली बंगा में, ये बताने वाले कौन है, पता नहीं कौन है, इसके बारे में idea नहीं है लोगों को, fire य burials मिले हुए, 38 लोगों के skeletons मिले हुए, ecological change हुआ है, internet change मतलब की environment change हुआ है, जिसके कारणा से ये पूरा का पूरा system खतम हो गया और इसको बोलने वाले जो साहब थे, उनका नाम है Walter Fair, तो fair सामने fair बाते कहीं हैं एकदम, कि ecological change हुआ है और इस कारणा से, इन्होंने actually एक book लि मिल जाता है, ठीक है, तो ये थी पूरी system, एक और चीज, एक और system आप लोगों याद कर लिजेगा, एक और साहब है जिन्होंने बोला था कि climate change की कारण से ये हमारी इंडस वैली का अंत हुआ था, और ये जो climate change का अंत बोला था, इन्होंने उनका नाम था Stein, तो इनका नाम था Stein, तो आप इस तरीके से Einstein के नाम से आद रख सकते हैं, कि Einstein ने बढ़िया बाती कहीं थी, Stein ने भी एक कुछ बहुत हाई-फाई-बात कहीं है, जिसका नाम है climate change, climate change is a new thing and that is why they are saying this kind of thing, तो ये चीज़ पूरी के पूरी हम लोगों ने discussion कर लिया, कि क्या चीज़ थी हमारे इस पूरी हरफपन civilization में, जिसमें जितनी भी question, जितनी भी theory, जितनी भी books हो सकती हैं, समय ने आप लोग को बताया, पिचर का अंत होता यहीं पर, आप थोड़ा last में credits भी होते हैं तो credits भी देखते हैं, तो ये कुछ photos मिली हैं, जैसे dancing girl जो bronze की है, इसको बनाने के लिए wax method क यूज किया आता था, तो ये wax method क्या होती थी, wax method का मतलब ये होता था कि, एक wax बना दिया जाता था, उसके उपर में फिर bronze या जो भी metal गिराना है, वो गिरा दिया जाता था और इस तरीके से figure मिल जाती, तो आप लोग देख सकते हैं कि यहां पर finishing जो है, बड़ा गंदा है देख सकते हैं, पता ही नहीं चल ला है, इसका हाथ देख रहा है, लग रहा है, पाइप बना हुआ है, तो ये भी हाइट देखिए, पाइप बना हुआ है, तो इस तरीके से आप देख सकते हैं कि यहां पर wax material से बना होता था, एक चीज़ यहां पर ध्यान में देने वाली ह कि दो चीज़ों की यह मूर्ती बनाया करते थे, एक होते थे जो human की बनाया करते थे, और दूसरे जो animal की बनाया करते थे, the important thing is कि human की जो भी pictures बगर या जो भी images बगर बनाते थे, वो solid होती थी, मतलब पूरा भरा हुआ हुआ करता था, लेकिन जो animal की हुआ करती थी, वो actually hollow होती थी, मतलब केवल और केवल उसका सिर पैर होता था, मतलब अंदर कुछ नहीं होता था, केवल और केवल सरफेश्किल चीज़े बनायी जाती थी, इस तरीके देख सकते हैं कि आप ये एक हल मिला हुआ है, प्लॉफ, field मिली हुई है, यहाँ पर देख सकते हैं कि ये प्ल आप लोगों को सारी चीज़े क्लियर हो गई होगी, हिस्ट्री को थोड़ सा इंट्रेस्टिंग बना करके हम लोग पट रहे हैं, ताकि चीज़े, fact के साथ सब कुछ हियाद हो जाए, एक बार revision आपको करना रहेगा और आपको पूरी चीज़े याद लेंगे, फिर भी अग कोई डाउट होता है, तो आप इन चैनल का यूज़े करके हम तक रीच आउट कर सकते हैं, मिलते हैं नेक्स वीडियो में, till then, goodbye and thank you so much, next topic हमारा होगा, वैदी केज, वैदी केज की बारे में हम लोग डिसकस करेंगी in the next वीडियो, till then, again, goodbye and thank you so much.